जय हिंद दोस्तों, आखिर माननीय रक्षा मंत्री जी से OROP विसंगतियों को लेकर कौन मिलेगा और वो किससे मिलेंगे? आखिर कौन सा संगठन है जो आगे इस मुहिम को लीड कर रहा है? क्या और कितने संगठन हैं या टोटल देश में कितने संगठन हैं? आइए इसके ऊपर जबरदस्त बात करेंगे ताकि आज आपका कंफ्यूजन दूर करूंगा कि वन रैंक वन pension को लेकर क्या खिचड़ी पहले हमारे अंदर क्या पक रही है, सरकार के अंदर क्या पक रही है, इसके बारे में बात करेंगे और इसका सॉल्यूशन क्या होगा इसके बारे में बात करूंगा। आज मैं दो एक बात करूंगा एफबीए, आप समझ सकते हो फेडरेशन ऑफ वेटरन एसोसिएशन, जिनके जो अध्यक्ष हैं माननीय अर्जुन सिंह राठौर जी, उनका व्यक्तित्व, उसकी पर्सनालिटी, उनकी वेशभूषा और भाषा आप देख सकते हो शानदार और सुपर है। उनके नेतृत्व में और जिसके अंतर्गत लगभग 110 प्लस संगठन और इनको रिटर्न में अपना सहयोग दे दिया है, 110 सहयोग दे, दे दिया है और लगातार 20 फरवरी से जंतर मंतर पर हो या देश के अंदर एसडीएम डीएम को ज्ञापन देना हो या नेताओं को देना हो यानी जनप्रतिनिधि को देना हो, लगातार अपना संघर्ष जारी रखे हुए हैं और आज दिन तक दे रहे हैं विषम परिस्थितियों में। आप समझ सकते हो, चाहे टेम्परेचर हो, चाहे उनके अगेंस्ट पुलिस आती है, चाहे बहुत सारे लोग आकर उधर हंगामा करते हैं, लेकिन एक ऐसे व्यक्ति के हाथ में नेतृत्व है जो कि बिल्कुल सदा हुआ और मजा हुआ है, मजा हुआ खिलाड़ी। आप देख सकते हो इनके आपने वीडियो देखेंगे। अब एक दूसरा संगठन है जिसने 6 अगस्त की कॉल किया है, जिसको बोलते हैं United Front of Ex Serviceman. इन्होंने कल एक पोस्ट डाली कि हमारे साथ 72 संगठन है, 72 प्लस हैं, 50 की लिस्ट डाली है, बाकी होगा कि ये रिटर्न में दे सकते हैं। इसके अलावा देश में लगभग 1500 प्लस संगठन है। आप 110 प्लस 72 लगा सकते हो तो कितना आप आइडिया लगा सकते हो, लगभग मैं मानूं 200 तो 1300 प्लस संगठन क्या कर रहे हैं? अरे वो आज कहां जाएंगे? वो आज असमंजस की स्थिति है, वो आप लोगों ने पैदा की है। यदि कहीं ना कहीं आप, आप कहीं ना कहीं इतने महत्वाकांक्षी मत बनिए। क्यों नहीं आप दोनों संगठन मिलकर आप पहले 110 और 172 को जोड़िए और 200 बनिए। और ये पहल की जिम्मेदारी ली है IVO, इंडियन वेटरन ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मैं भी सदस्य हूं और उसकी ये कैप मैं भी ओढ़ता हूं। दोस्तों, उसके जो कोऑर्डिनेटर राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जोगिंदर सिंह सेंगर, और उनकी पूरे कम से कम 15 स्टेट प्रेसिडेंट हैं उनके पास, और लगभग अभी मैं जो आंकड़े देख रहा हूं 60,000 के आसपास उनके पास सैनिक जुड़े हुए हैं। और ये समाज में आज जवानों के साथ भेदभाव किसी भी प्रकार की जाती है और उनको, आ, उनके लिए मान सम्मान की बात के लिए हमेशा हर जगह जाते रहते हैं।
अब वन रैंक वन pension का इशू इन दोनों संगठनों के ऊपर छोड़ दिया है कि आप दोनों मिलिए, पहले एक हो जाइए। और जैसा मुझे अभी ज्ञात है, या मैं अभी किसी आपने सीनियर से बात कर रहा था, उन्होंने बताया कि ये अर्जुन साहब है, ये पहले वीर बहादुर साहब के साथ ही थे और एक वो संगठन था जो कि अफसर के अलावा जेसू जवानों का था और उसकी अच्छी पहल थी। बीच में आपके पास किसी न किसी चीज के मतभेद हो, हो सकते हैं, कार्यशैली पर कोई ना कोई चीज हो जाती है, लेकिन आज आप दोनों बहुत बड़े हो कि आपके पास 110 और 72 हैं, बाकी सब अकेले अकेले हैं। आप पहले जुड़िए, एक और एक ग्यारह बनिए और फिर जाकर के 1500 को जोड़िए, क्योंकि अब समय आ गया है, महागठबंधन और महायुद्ध का समय आ गया है। और ये समय चूक गए तो पछताते रहोगे। अपने चेहरा चमकाने के चक्कर में आपने OROP का नाम लेकर के सबको बेवकूफ बनाया। ये लोग यही सोचेंगे, चाहे आप भले काम कर रहे हो, लेकिन आपको आज आत्ममंथन और आत्मचिंतन करने की जरूरत है। अभी मंजिल बहुत नजदीक है, चुनाव आ रहा है, आप समझ सकते हो आचार संहिता छह महीने पहले लग जाएगी, तो आपके पास लगभग लगभग दस महीने हैं। लगातार इसका आप आप मूवमेंट करते रहिए। सारे जवान आपके साथ हैं, आप लोगों के साथ हैं, बट उन्हें कंफ्यूज मत करिए। आप दिल्ली में बैठ करके आप छह अगस्त का डालोगे, कोई दूसरा दस अगस्त को रामलीला में डालेगा, तो जवान क्या सोचेंगे, मैं कहां जाऊं या क्या कहां नहीं जाऊं। कुछ लोग संगठन से जुड़े, कुछ लोग संगठन से नहीं जुड़े, क्या फर्क पड़ता है? वो जाने के लिए तैयार है, आपके साथ कंधे से कंधा मिलाने के लिए तैयार है, बट ये नहीं हो सकता आज आप इसके साथ कंधा मिला लो, कल इसके साथ कंधा मिला लो। पहले आप क्यों नहीं दोनों कंधा मिला लेते? और इसकी पहल की जिम्मेदारी बहुत सारे संगठन है जिनके, जिनका संख्या बल आपसे ज्यादा है और एक्टिव भी है, वो इसकी पहल कर रहे हैं, बट आप मानने को तैयार नहीं हो। ऐसा कैसे हो सकता है जब आपकी मंजिल एक है, वन रैंक वन pension सबके लिए, विडो pension सबके लिए, एमएसपी सबके लिए, और आप प्रयास कर रहे हो, भूर भूर आपकी प्रशंसा की जा रही है, फिर ऐसा क्या चीज है जिसको आप छोड़ नहीं पा रहे? और वो ही साथी हैं जो आपके साथ थे, जिनको हम एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं निहित स्वार्थ और जिद को छोड़कर आप 25 से 30 लाख सैनिकों के लिए तो एक हो जाइए। अरे ये धर्म युद्ध है। महाभारत में भी बहुत सारे लोग अर्जुन के पांडवों के पक्ष में थे, लेकिन धर्म युद्ध था, उन्होंने कौरवों के साथ लड़ाई ली, लेकिन उनकी मन उधर भी था, तो चलता है। यही तो खूबसूरती है। लेकिन आपको आना पड़ेगा और बड़ा दिल दिखाना पड़ेगा। और मैं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष जोगिंदर सिंह सेंगर साहब और उनकी पूरी राष्ट्रीय कार्यकारिणी, राष्ट्रीय जितने आपके स्टेट के जितने अध्यक्ष हैं, आपके साथ खड़े होने को तैयार हैं। हम चाहते हैं कि जवानों को न्याय मिले, हम चाहते हैं जवानों को हक मिले, हम चाहते हैं उन विधवा वीर नारियों को हक मिले, हम चाहते हैं कि जवानों को आने वाले कल में मान सम्मान मिले। एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन का गठन हो कि सरकार सोचे कि इसके पास एक नहीं, दो नहीं, पांच से दस लाख लोग हैं, वो किसी भी चुनाव को प्रभावित कर सकते हैं, किसी भी नेता के सामने खड़े हो सकते हैं, किसी भी प्रशासन अधिकारी को अपनी बात मनवा सकते हैं, यदि वो सही है।
हमारा तरीका फौजी होगा, हमारी बातचीत करने का तरीका फौजी होगा, हमारा काम करने का तरीका फौजी होगा और हमें न्याय से कोई रोक नहीं सकता है, आज नहीं तो कभी नहीं। ये इस बात जो आपने स्लोगन डाला है तो पहले आप इसको अप्लाई करिए अपने आप में, और संगठन या सैनिक किसी न किसी रूप में आपके साथ हैं। धन्यवाद दोस्त।